अस्सलाम वालेकुम और गुड मॉर्निंग तमाम व्यूअर्स को। Self-management के इस सेगमेंट में आज जो अहम टूल हम आपको देने वाले हैं वो है Symbiotic Relationship. जब हम किसी पौधे को अपने हाथ से उगाते हैं तो उस बीज के अंदर और उस पौधे के अंदर वो खसूसियात आ जाती हैं जो कि उस पौधे को उगाने वाले शख्स के जिस्म की नीड होती है, ज़रूरत होती है। और वो जब उस उस पौधे के अंदर जैसे जो भी फल आता है या सब्ज़ी आती है, जब वो हम खाते हैं तो वो हमारे लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होती है, क्योंकि उस बीज में, उस पौधे में और उस शख्स में एक ताल्लुक़ बन जाता है और वो पौधा अपने फल के अंदर, अपनी सब्ज़ी के अंदर वही अफादियत लेकर आ जाता है जो कि उस शख्स के जिस्म की ज़रूरत होती है। तो अगर हम उस फल का, उस सब्ज़ी का बेहतरीन और मैक्सिमम बेनिफिट लेना चाहते हैं तो हम जो कि बहुत ही छोटी चीज़ें हैं जैसे कि खीरा है या टमाटर है, या अगर आपके पास बड़ी जगह नहीं है तो हरा धनिया, पुदीना, ऐसी चीज़ें जो कि आप अपनी रोज़मर्रा की ग़िज़ा में शामिल कर सकते हैं, उनको अपने हाथ से उगाइए और उसको अपनी डेली डाइट में शामिल कीजिए। क्योंकि जब वो पौधा आप खाएंगे, उस उस चीज़ का फल खाएंगे या सब्ज़ी खाएंगे, तो वो आपके जिस्म की मुनासबत से, आपके जिस्म की नीड के हिसाब से आपको अफादियत पहुंचाएगा। तो ये बहुत ही सिंपल चीज़ है जिसे हम आसानी के साथ कर सकते हैं। अगर हमारे पास बड़ी जगह है, सहूलत है, अपने घर में हम छोटी छोटी चीज़ें, पौधे जिसके अंदर कोई फल या सब्ज़ी हम उगा सकते हैं, वो उगा लें। और अगर नहीं सहूलत है तो छोटा गमला लेकर हम उसमें सिर्फ हरा धनिया या पुदीना, इन पत्तों को लगा लें, अपने हाथ से लगा लें, तो उसका हम बेनिफिट जो है वो मैक्सिमम अपने आप को दे सकते हैं। और इसी तरह से आपकी फैमिली के तमाम मेंबर्स अगर अपने लिए एक एक मखसूस पौधा ऐसा जो कि वो अपनी रोज़मर्रा की डाइट में शामिल कर सकते हैं, उसे उगाएं और उसका जो है वो मैक्सिमम बेनिफिट हासिल करें।